तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man और भाई आज भी मेरे पास काफी सारे स्टोरीज है पूरे यूट्यूब कम्युनिटी से, तो भाई वीडियो को एंड तक जरूर देखना और आप फ्यूचर में भी ऐसे ही अपडेटेड रहना चाहते हो तो भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। एनीवेज तो चलिए आज के फर्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले Round2hell के वसीम के बारे में। सो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोग को पूरा स्टोरी बता दिया था कि क्यों Round2hell के member Wasim has been arrested and या इस इंसिडेंट पर ज्यादा youtubers लोग का reaction नहीं आया था, बट या फाइनली कुछ youtubers जैसे कि Swagger Sharma अपने स्टोरी में ये कहे, कोई चार साल पहले बचपने में किसी वीडियो में कुछ कह दिया और आपको बुरा लगे तो चलो आप सॉरी बुलवा लो, वीडियो से पार्ट ट्रिम करवा दो, पर ये कार्रवाई, पुलिस पूछताछ, is this for real? कुछ लड़के मेहनत करके काम कर रहे हैं, करने दो। Round2hell, more power to you. Then BBJ भी इस टॉपिक पर अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किया एंड Lakshay Chaudhary भी कल जब लाइव स्ट्रीम थे तो किसी ने उनको मेंशन किया इसके बारे में, तो उन्होंने ये कहा।
उन्होंने सिर्फ एक नाम लिया राधा और उसके बाद उन्होंने इस तरीके से बोला जो कि गलत है, मेरी नज़र में भी गलत है, सबकी नज़र में गलत है। तो उसके लिए उन्होंने अपोलोजाइज किया है, उसके लिए उन्होंने सॉरी मांगी है। लेकिन सिर्फ एक इस छोटी सी बात को अगर आप एक बड़ा सा मुद्दा बना रहे हो ना, तो भाई मुद्दा अच्छे से बनाओ, क्योंकि अगर तुम देखोगे तो एलविश यादव की एक ये वीडियो,
और पंडित सेक्सी सेक्सी मंत्र पढ़ का अभी ब्याह करवा दे जल्दी। अभी ले।
अब तुम देख रहे हो एलविश यादव का ये वीडियो देखने के बाद तुम्हें क्या लग रहा है, पंडित से बोल रहा है सेक्सी सेक्सी मंत्र पढ़ दे। तो भाई क्या यहाँ पे पंडितों की बेइज्जती नहीं हो रही है? कि यहाँ पे हिंदू रीति रिवाज का सेंटीमेंट हर्ट्स नहीं हो रहे हैं? और यार इतना ही नहीं, Round2hell वाले की एक क्लिप मैं तुम्हें और दिखाता हूँ। पॉजिटिव वे में देखोगे तो भी तुम्हें समझ में आएगा कैसे एक मुस्लिम बंदा एक हिंदू देवी के चरण स्पष्ट कर रहा है, उनसे आशीर्वाद ले रहा है। तो यार ये भी तो चीज हो सकती है।
Wasim arrested R two H नहीं, अरेस्ट नहीं हुआ यार, उसको पूछताछ के लिए बुलाया था, अरेस्ट वरेस्ट कुछ नहीं हुआ।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले Lakshay Chaudhary versus Mr and Mrs Prince के बारे में। नाउ इन दोनों के बीच में क्या कंट्रोवर्सी हुआ है मैंने ऑलरेडी आप लोग को एक्सप्लेन कर दिया है वाले वीडियो में, बट ये after their replies Lakshay Chaudhary कल अपने इंस्टाग्राम में लाइव आए थे एंड वो mr and mrs prince वाले वीडियो के ऊपर reaction दिए। आप छोटा सा पार्ट देख सकते हैं।
लोग पंद्रह हजार लाइक है और इकतालीस हजार डिसलाइक थे परसों तक, इकतालीस हजार। अब तुम रेशो लगाओ कि अब जितने व्यूज होंगे उन पर कितने डिसलाइक हैं। इनको कुत्तों की तरह गाली पड़ी, कुत्तों की तरह इनका दोनों का कुत्ता बना दिया जनता ने। मैं वीडियो के शुरू में कह रही है आ, ये रेसिस्ट है और एंड में फिर मेरे बारे में ही बोल रहे हैं उल्टा सीधा। मैं ऐसा भी हूं ना, दोनों की अगर ब्यूटी मिला ली ना तब भी तुम्हारे से ज्यादा हैंडसम हूं, तब भी इतना तो मुझे घमंड है। ये तो ये आदमी प्रिंस प्रिंस क्या नाम है, पहली चीज तो तेरा नाम प्रिंस है, हमारा पता क्या है, किंग बेटा है मेरा, समझा। केस वेस क्या करना पे तो खा जाऊंगा, खा जाऊंगा, निपटा दूंगा। केस केस करूं मैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का मतलब समझ, तू अपने बच्चे को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे दिखा रहा है, वो मेरी गुडविल है, मैंने नहीं लिया। तू ये क्या है वीडियो का थंबनेल, एग्जैक्ट यही है नहीं है, है या नहीं है? तुझे तो थंबनेल डालते हुए शर्म नहीं आ रही और तू चाह रहा कि मैं बोलते हुए शर्म करूं। ब्रो जो है वो बता रहा हूं, टांगे खोले पड़ी थी तेरी वाइफ थंबनेल में, और वो चीज वो चीज देखने में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि डाल सकते हो या नहीं डाल सकते हो, मैंने बिल्कुल नहीं बोला। सौरभ का फायदा उठाया। सौरभ क्या नेचुरल व्लॉग बनाता है, सौरभ से एक बार पूछ तो लो किसने कॉल किया था भाई फ्लैट पे आ रहा हूं, पूछ तो ले, ठीक है। और सौरभ के साथ वीडियो किस दिन शूट हुई थी? दसवें दिन शूट हुई थी, जब सौरभ ने कहा भाई कुछ साथ में बनाते हैं, भाई मैं कभी किसी रोस्टर के चैनल पे नहीं आया, जब भी आया हूँ हेट के साथ ही आया हूँ, कुछ बनाते हैं ब्रो। सौरभ से पूछ लियो, ठीक है। चौधरी साहब किसी को पहला मैसेज नहीं करते कि भाई मेरे को कोलैब करना, ये करना, वो करना। मैं तो कैमरा भी नहीं खोलता, मैं मुंबई का निखिल से मिला, मैंने कैमरा तक नहीं खोला। मैं फ्लाइंग बीस्ट से मिला, मैंने कैमरा तब खोला जब सर ने अपना कैमरा खोला।
देन ये लाइव स्ट्रीम पर रिएक्ट करते हुए वो अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड की, एक छोटा सा पार्ट मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूं उन्होंने क्या कहा।
ये इंसान बार बार अपनी वीडियो में और इंस्टा पे लाइव आके झूठ बोल रहा है कि इसने मेरे बच्चे का फ़ोटो नहीं दिखाया है। इसने बच्चे का फ़ोटो और वीडियो बार बार अपनी वीडियोस में दिखाया है और मेरे बोलने के बावजूद भी ये मेरे बच्चे की फ़ोटो नहीं हटा रहा है। मेरे बच्चे की दुनिया में आए हुए सिर्फ अस्सी दिन हुए हैं और सिर्फ बीस व्लॉग्स मैंने अपने बच्चे के साथ डाले हैं और उसके ऊपर इसने चार से पाँच वीडियोज़ मेरे ऊपर रोस्ट करके हुए गंदी गंदी गालियाँ देते हुए बना दी हैं।
मैं यहाँ स्क्रीनशॉट लगा करके आपको दिखा दूंगी। ये झूठ बोल रहा है, अपने व्यूअर्स को बरगला रहा है। इसको चैट के थ्रू पता लग चुका था कि इसने फोटो दिखाई है। इसने कहा मैंने जानबूझ करके नहीं दिखाया, लेकिन अब तो आपको पता चल चुका है ना कि आपने मेरी बेटी का फोटो और वीडियो यूज किया है। वीडियो अपलोड होने के बाद भी यूट्यूब आपको राइट देता है कि आप उसको ट्रिम कर सकते हो, आप वो पोर्शन हटा सकते हो, लेकिन अभी तक उसने वो पोर्शन नहीं हटाया। क्या आप उसकी थिंकिंग को सपोर्ट करते हैं कि एक माँ को बोलो, एक पेरेंट को, एक पिता को जाके बोलो बेटी डैश? मैं आपसे जवाब चाहती हूँ बीस्ट सर से, सौरभ जोशी से, चौधरी फैमिली से। आप सब फैमिली वाले लोग हो। किसी रोस्ट का अगर रिप्लाई वीडियो बनता है तो क्या बदले में उसको गाली पड़नी जायज है? मैं जाना चाहती हूँ निखिल सर से। आपने भी फैमिली व्लॉग्स बनाए हैं, हॉस्पिटल में व्लॉग बनाए हैं और मैं अप्रिशिएट करती हूँ, आपके व्लॉग्स बहुत अच्छे होते हैं। आंसू आ गए थे मेरे उस टाइम जब आपने डिलीवरी स्टोरी दिखाई थी, which was beautiful story. Same आपसे इंस्पायर होकर के अगर हमने भी सेम चीज दिखाई है, जितने भी बड़े बड़े व्लॉगर्स अगर आपसे इंस्पायर होकर के अगर हम भी फैमिली व्लॉग्स बना रहे हैं तो क्या आप ऐसे लच्छे जैसे लोगों को सपोर्ट करते हैं, उनकी मेंटालिटी को?
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले मुनावर फारूकी के बारे में। सो मुनावर फारूकी का हैदराबाद में एक शो होने वाला है एंड इससे रिलेटेड मैंने ट्विटर में एक वीडियो देखा कि कितना लंबा लाइन लगा हुआ है उनके शो के वेन्यू के बाहर। एंड हाँ, वेन्यू के बाहर काफी सारे पुलिस वाले भी हैं जो कि सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं gauravzone के बारे में। तो आपको याद होगा gauravzone कुछ टाइम पहले अरेस्ट हुए थे क्योंकि वो अपने पेट डॉग पर बलून्स लगा दिए थे एंड फिर उसको उड़ाने की कोशिश कर रहे थे। सो यह आज gauravzone अपने इंस्टाग्राम में कुछ स्टोरीज अपलोड किए थे जहां पे वो बता रहे थे कि वो अपने पेट डॉग डॉलर के लिए कुछ बर्थडे प्रिपरेशंस कर रहे हैं एंड ये वाला टॉपिक थोड़ा सा उठ गया, आप उनका reaction देख लीजिए।
अब वो है डॉलर के जन्मदिन का। मैं तो हल्की सी हिंट दे रहा हूँ, ज्यादा नहीं दूंगा। कैसे बनेगा एक बारी देखना भाई, पोस्टर कैसे बनेगा। अभी का जन्मदिन बहुत एपिक होने वाला है इस बारी।
सबकी नो होते हैं, सबकी नो होते हैं
क्या बैलून से ही सजाएंगे? कह रहे बैलून से सजाना बस।
भाई, मैं नहीं हूँ
<laughs> क्या हुआ, सजाएंगे नहीं?
बैलून के मामले में नहीं है।
<laughs>
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं 8bit Thug and Mythpat के बारे में। सो 8bit Thug से पूछा गया कि Mythpat उनको कैसे लगते हैं एज अ क्रिएटर एंड उनका जवाब कुछ ऐसा था।
My opinion about Mythpat in S2L in future, I think Mythpat is a great independent creator. He really does not need someone like S2L, but if he does, खुले दिल से Mythpat triggered इनके लिए तो हमारे आर्म्स वाइड ओपन है। सच अ वैल्यूएबल एसेट, कितना कुछ सीखने को मिलेगा Mythpat से। And I am not lying about it, आप लोग पूछ सकते हैं, पूछ लेना बाकी क्रिएटर्स से। The video was Free Fire Max is fun. मैं ये video did great on YouTube, it is at 7.5 million views. So मैं ये वीडियो uh, अपने सारे लोगों को दिखा रहा था बैठ के और उनको दिखा रहा था कि भाई देखो कैसे वीडियो बनते हैं यार, this are insane creators.
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं amit bhadana के बारे में। सो रिसेंटली मैंने इनसे रिलेटेड एक स्टोरी कवर किया था कि उन्होंने 10 से 11 बॉलीवुड प्रोजेक्ट्स रिजेक्ट किए। वेल, इस टॉपिक को थोड़ा सा टच करते हुए वो अपने इंस्टाग्राम में ये कहे, Bollywood is not my priority from day one. I always want to work with good people, अब चाहे वो किसी भी वुड से हो, ना कहीं दिखना, ना ज्यादा एक्टिव रहना, ना कंट्रोवर्सी, ना गलत बोलना। ये डर नहीं, ये मेच्योरिटी है। इंटरनेट से ज्यादा हम आमने सामने बैठने वालों में से हैं। कोई गलत बोले या गलत करे तो फिर तैयार है हम भी। एंड नेक्स्ट प्रोजेक्ट के बारे में भी बात करते हुए उन्होंने ये कहा, नेक्स्ट 7 सितंबर अनाउंसमेंट। एनीवेज चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all Movie Scenes ने कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, then Attitude Gamers ने कंप्लीट कर चुके हैं 1 million subscribers, then Gullu Official ने कंप्लीट कर चुके हैं 2 million subscribers, then Piyush Joshi Gaming ने कंप्लीट कर चुके हैं 4 million subscribers and finally PlayOn को मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. Anyways चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं Andrew Tate के बारे में। Now recent times में अगर आप सोशल मीडिया में एक्टिव हैं तो आप डेफिनेटली Andrew Tate के कुछ क्लिप्स देखे होंगे। उनके statements and opinions are pretty controversial, specially related to women. बहुत लोग उनको मिसोजिनिस्ट बोलते हैं, बट या वही Andrew Tate को अब बैन कर दिया गया from Meta, that is Facebook and Instagram. Reason उनके तरफ से ये आया for violating its policy on dangerous organisations and individuals. तो चलिए इस पर कुछ youtubers का reaction देख लेते हैं। First of all some ordinary gamers ये कहे, banning Andrew Tate is dumb, idea should be challenged and if he spreads misinformation it should be countered in the public sphere. If you actually believe bans do something, it only amplifies his shitty message onto more users through alternative platforms. Then CoffeeZilla ये कहे, I dislike Tate but kids are now gonna grow up thinking their only weapon against stupid idea is deplatforming. तो basically they are trying to say is कि अगर कोई अपना फालतू ओपिनियन शेयर कर रहा है पब्लिक में तो उसी पब्लिक प्लेटफॉर्म में लोगों को उनके अगेंस्ट रिप्लाई करना चाहिए, ना ही कि टोटली उसको डीप्लेटफॉर्म कर दो। कीमस्टार भी अपना ये वीडियो शेयर किए।
His ideas are dangerous. That may be true. Me personally, I don't agree with everything <laughs> Andrew Tate said. That dude goes far. I don't agree with everything. However, I like to see the debates. I like to see Andrew Tate's point of view and then someone else's point of view so I can form my own opinion. And when you silence one side of an argument, then you are cheating.
But yeah on the other hand Ethan Klein from H3H3 कुछ और ओपिनियन शेयर किए। उन्होंने कहा Andrew Tate is a criminal scammer and he deserves to be deplatformed. Anyways चलिए फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं ब्लैक पिंक के न्यू सॉन्ग के बारे में। तो उन्होंने अपना लेटेस्ट ट्रैक कल रिलीज किया जिसका नाम है पिंक वेनम एंड ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। आप देख सकते हो ऑलरेडी इसमें हंड्रेड मिलियन प्लस व्यूज है with six point six million likes. But चलिए अब कुछ एक्चुअल रिकॉर्ड्स चेक करते हैं। These are the most viewed videos in twenty four hours. Highest है Butter by BTS hundred and eight million views and Blackpink के नए सॉन्ग को आया है eighty six point two million views in twenty four hours. So yeah उन्होंने पूरा रिकॉर्ड तो ब्रेक नहीं कर दिया बट टॉप फाइव में आ गए वो। एनीवेज चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो ऐसे सपोर्ट करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.